अगर आप भी कोई जमीन संबंधित समस्या से जूझ रहे हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का जो है प्रयास करेंगे। अभी देखते हैं क्वेश्चन है राम बाबू ठाकुर जी का कि नेट पे खाता नंबर दिख रहा है लेकिन प्लॉट नंबर जीरो दिख रहा है, कैसे नेट पे चढ़ाएं। देखिए इसके लिए आप जो है प्लेलिस्ट में जाइएगा तो भूमि जो है भूमि सुधार सुधार विभाग है, मेरे प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो विभाग है, उसमें बहुत सारा वीडियो बना हुआ है और उसमें आपको करना क्या होता है वो हम आपको बता दें। नेट पे चलाने के लिए परिमार्जन के थ्रू जो है आप शुद्ध शुद्धि करा सकते हैं और उसमें हम तरीका बताएं कि कैसे करा सकते हैं, वो सारा तरीका है, आप एक बार जरूर जाके जरूर देखिए और उसको अच्छे से समझिए। पूरा अगर वीडियो देखेंगे तो आप बहुत बेहतर तरीके से समझ जाएंगे कि क्या फॉर्म भरना है, क्या क्या लेके जाना है, कैसे करवाना है और कैसे आपका आसानी से जो है सुधर जाएगा। अगला जो सवाल है वो देखते हैं कि ये नीतीश कुमार जी पूछ रहे हैं, मेरे पिताजी के नाम से निजी जमीन है, दो भाई पंचनामा बंटवारा किया है, रसीद भी ऑनलाइन कटा है, एलपीसी भी ऑनलाइन है, पांच कट्ठा पे जो है असम जो है लॉकडाउन में अवैध रूप से, रूप से जो है एक टीना का घर बना दिया है, बोल, बोलने जाते हैं तो कुदाल से मारने दौड़ता है। देखिए हम बताते हैं कि अगर आप जो आ, मेरे पिताजी के नाम से जो जमीन आपके है और दो भाई जो हैं अगर आप हैं तो पंचनामा में अगर बंटवारा हुआ है, रसीद भी ऑनलाइन कटा है, ठीक है, ऑनलाइन अलग अलग अगर कट कट गया, अलग अलग, ठीक है, अलग अलग कट गया और एलपीसी भी ऑनलाइन है और जो है पाँच कट्ठा पर जो है सम लॉकडाउन में अवैध रूप से, अब वो जो है जो देखिए आप अगर वो घर बनाने नहीं देना चाहिए था, सबसे पहले पहला चीज नहीं देना चाहिए था, जैसे भी हो रक्षा करना है आपको, ये बात को समझना है कि आपकी संपत्ति आपके जो भी है ना, आपका मान लेते हैं संपत्ति आपका, तो रक्षा, आप ट्रेन में भी सफर करते हैं, आपका कोई बैग है और खींचेगा तो आप उसको पकड़िएगा नहीं पकड़िएगा, या बचाव का कोशिश कीजिएगा, हल्ला कीजिए, जो करना होगा कीजिएगा, लेकिन अपना सामान का जो है रक्षा आप ही को करना होता है। थोड़ा सा ये चीज पहला चीज, चलिए कर भी लिया तो उसका हक नहीं हो जाता। दूसरा चीज होता है ना कि अभी आप कहाँ से करें, तो पहला चीज जो है ना, अगर आपका अवैध रूप से ऐसे कब्जा कर लिया, अब आप घर हटाने के लिए बात अगर बोलेंगे तो पहले ये डीसीएलआर के पास था, 2012 में जो है ना खत्म कर दिया गया, इसको हटा दिया गया, नहीं तो वो उसको पावर था कि प्राइवेट जमीन का जो भी घर है उसको भी ऑर्डर था हटवाने का, ठीक है। तो आप सबसे बेहतर तरीका है, देखिए अभी जो है ना आपको अगर वो हटवाना है, खाली करवाना है, वो आपकी ज़मीन है, आप, आप जो है आपको हिस्सा सही ढंग से नहीं मिला, ठीक है, तो आप जाइए तो एक बार डीसीएलआर के पास बंटवारा केस भी कर सकते हैं, एक सिंपल तरीका से सॉर्ट आउट से अगर हो जाता है, नहीं तो दूसरा सब जज के पास जो है आप टीएस कर दीजिए, उस पर आप आसानी से जो है उसको हासिल कर सकते हैं, परमानेंटली वो जो है आपका वो घर उसको हटाना पड़ेगा।
अगला जो है ये पूछ रहे हैं कि मेरे दादा के नाम से बंदोबस्ती जमीन थी, फिर उनके बाद पिता और बाकी चाचा के जो है दरमियान कोर्ट द्वारा बंटवारा हो गया, अलग अलग जमाबंदी नंबर के साथ रसीद अलग अलग कट रही है। अब जमीन का कुछ हिस्सा पिताजी ने बेच दिया लेकिन उसका मोटेशन नहीं हो पा रहा है। अब अगर सर्वे हो, होगा तो बेची हुई जमीन खरीदार की होगी या पिताजी की होगी? तो अगर मोटेशन नहीं हुआ तो हंड्रेड परसेंट जो है ना अब्दुल जी पिताजी की ही होगी, ठीक है, पिताजी की ही होगी। और मोटेशन नहीं हुआ ना, जैसे कोई जमीन, ये जमीन है और इस जमीन का मोटेशन अगर नहीं हुआ, दाखिल खारिज नहीं हुआ, तो इस जमीन का मालिकाना हक जो है वही होंगे जो जमीन को बेचे हैं, ठीक है, और वही उनका वो जो है मालिक है और सर्वे में फिर जो है उन्हीं के नाम पे वो हो जाएगा। और रजिस्ट्री मानी जाएगी नहीं, रजिस्ट्री का जो है इंफॉर्मेशन कोई है ना, रजिस्ट्री जितना होता है उसका इंफॉर्मेशन जो होता है वो सारा रिकॉर्ड जो निकलता है वो दाखिल खारिज से ही निकलता है, ठीक है। सरकार के पास जो है वैलिड रजिस्ट्री उसी को माना जाता है जिसका दाखिल खारिज हुआ, और जो नहीं हुआ मतलब ये इनवैलिड है, कोई फॉल्स रजिस्ट्री किया वही माना जाता है। तो इसलिए रजिस्ट्री को कभी भी आधार नहीं बनाया जाता। अगर यहाँ पे देखें कि ऑनलाइन खाता प्लॉट नहीं दिख रहा है, पूरा खाता ही नहीं चढ़ा हुआ है, तो क्या करना होगा? देखिए ऑनलाइन अगर कुछ नहीं दिखा हुआ तो मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे भूमि जो है, भूमि सुधार सुधार विभाग करके है, उसको एक बार प्लेलिस्ट को देखिए, वहाँ पे परिमार्जन करने के लिए बताए हैं, ठीक है, कैसे करना है पूरा समझाए हैं। और अगर कर लेंगे ना तो वो ऑनलाइन जो भी है सब कुछ आ जाएगा, सिंपल सा तरीका है और उस वीडियो में पूरा समझाए हैं, तो एक बार जाके जरूर देखिए उसको। अगला जो है यानी करा रिप्लाई कीजिए कि खेसरा में जीरो जीरो क्यों लिखा है। देखिए जीरो जीरो लिखा हुआ है ना, तो आप को, को हम एक बेहतर तरीका बताते हैं, आपको परिमार्जन करना होगा। आप पूछिएगा कैसे करेंगे, ठीक है, परिमार्जन से सुधार होता है ऑनलाइन तरीके से। आपके पास अगर कोई पुराना वाला जो रसीद है वो रसीद अगर है तो ये करने के लिए पूरा प्रोसेस समझाए हुए हैं, वो प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे जो है भूमि, भूमि जो है सुधार, सुधार है और ये विभाग करके है, उसको एक बार जाके पूरा देखिएगा तो आपको वो समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है। अगला सवाल देखते हैं, ये जो है कर गैरमजरुआ जमीन, जमीन है क्या, इसका मोटेशन कैसे होगा? गैरमजरुआ जमीन है तो बिल्कुल मोटेशन का जो पावर है सिर्फ सीओ के पास है। सीओ अगर चाहेंगे तो आपका जो है वो बंदोबस्त करके दे सकते हैं। अगला सवाल है कि मैं ज़मीन लिया हूँ, क्या वाला जो है करके हो और हर चीज़ करके हो, लेकिन एक खेसरा में चार आदमी लिया है, तो पहले किसका ज़मीन जो है वो निकल कर देगा, जो पहला, पहले वाले का जो पहला है लिया है ना पहला, उसी का जो है पहला वो जो है निकाला जाएगा।
अगला सवाल है कि सर जीरो खेसरा जो है दिखा रहा है, उस जमीन को किस तरह से देखें, ऐसे बताएं। देखिए आपके पास जो जमीन का रसीद होगा, जो रसीद आप कागज वाला कटाते होंगे ऑफलाइन रसीद, तो उसके लिए जो है आपको परिमार्जन से शुद्धि करना पड़ेगा। अगर आप आपका ऑफलाइन रसीद सही है, कागज वाला रसीद में सब कुछ दिक्कत है और ऑनलाइन ऐसे दिखा रहा है, तो परिमार्जन आपको करना पड़ेगा। उसके लिए जो है आप जाइए प्लेलिस्ट में, मेरे प्लेलिस्ट में उसमें है भूमि भूमि सुधार सुधार विभाग करके जो है कि कैसे उसमें सारा भूमि सुधार विभाग का जो है परिमार्जन वाला जो है जितना भी वीडियो है उसको देखिए और पूरा समझ जाएंगे कैसे करना है, और जाके करवा भी सकते हैं, खुद से भी कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल तरीका है। अगला सवाल है कि रजिस्टर टू वाला ऑप्शन जो है मैं नाम खाता नंबर दिख रहा है लेकिन अपना खाता वाले ऑप्शन में शो नहीं कर रहा है, क्या करें? देखिए अगर अपना खाता वाले में अगर आप जाते हैं ऑप्शन में और उसमें जो है शो नहीं कर रहा है तो उसका सुधार जो है एडीएम अधिकारी के पास आवेदन करने से हो सकता है। तो यानी वो खतियान ऑनलाइन में दिक्कत है तो वहाँ से जो है आपका वहाँ सुधार हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा। आप पूरा इन्फॉर्मेशन जो है पहले रजिस्टर टू का लगा दीजिए और आवेदन में जो आपका रजिस्टर टू का इन्फॉर्मेशन है वो भी उसको उसको अटैच कर दीजिए। अटैच करने के बाद आवेदन कीजिए, वेरीफाई करने के बाद सुधार जो है प्रक्रिया में लग जाएगा। अगर सब कुछ सही सही पुष्टि होता है तो आपका जो है सुधार कर दिया जाएगा। अगला जो है कि मेरे दादा का जो है तीन सौ चौवन बीघा जमीन जो है सेलिंग एक्ट के कारण सरकारी हो गया, उसका जो है मुआवजा कुछ भी नहीं मिला, तो क्या हम लोगों का मुआवजा मिलेगा? हंड्रेड परसेंट मिलेगा, है ना। देखिए पहले के लोग क्या होते थे ना, वो छोड़ दिए, उतना ये नहीं किए, तो जितना भी जमीन सरकारी हुआ है तो सबसे पहले टीएस कीजिए बिहार सरकार पे। तो आपको टीएस करना है, बिहार सरकार पे ही टीएस करना है। बिहार से सरकार पे आप टीएस करेंगे और टीएस करने के बाद सारा बात बताएंगे और इसका आधार बताएंगे, आपका पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे कि मेरा जमीन था, पुराना खतियान था और वो जो है बिहार सरकार बन गया, और वो बिहार सरकार बना तो मुझको मुआवजा मुझको नहीं मिला, और जो है तो कोर्ट के ऑर्डर के बाद ही अब जो है आपको मुआवजा मिलेगा। अगर कोर्ट का ऑर्डर हो जाता है तो आप उसका जो है मुआवजा का लाभ उठा सकते हैं और फिर तो कोई बात ही नहीं, ठीक है। अगर आप लोगों के मन में भी प्रॉपर्टी से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट करके जरूर पूछिए, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।